हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार सभी को। एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel D study Guru ji में। तो आज की वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं जिनका भी फेज थ्री के अंदर एग्ज़ाम होने वाला है साउथ railway चेन्नई का। तो साउथ railway चेन्नई से आपकी कट ऑफ क्या रहेगी, सिलेक्शन प्रोसेस के लिए आपको कितने क्वेश्चन ठीक करने पड़ेंगे, कितने क्वेश्चन वालों का यहाँ पर इस बार सिलेक्शन देखने को मिलेगा। जिन्होंने भी यहाँ पर चेन्नई जोन से फॉर्म फिलअप किया है कमेंट बॉक्स में हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो चलिए यहाँ पर देख लेते हैं आपकी आगे की रणनीति क्या होगी, कितने क्वेश्चन आपको ठीक करने पड़ेंगे, पिछले बार के मुकाबले इस बार की कट ऑफ में क्या परिवर्तन आपको देखने को मिल सकता है। तो इस वीडियो में हम भाई south railway Chennai accepted cut off के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, सेफ स्कोर के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे स्टिक स्कोर एनालिसिस आपको इसी वीडियो में मिलेगा। और अभी तक आपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी वाले बटन को ज़रूर दबाएं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं 2018 के बारे में और फिर 2019 के बारे में बात करेंगे। 2018 के अंदर जो भर्ती आई थी 12 लाख फार्म भरे गए थे, पोस्ट थी दो हज़ार नौ सौ उनासी और कंपटीशन था भाई 12 लाख के ऊपर 402 कैंडिडेट का। लेकिन बाद में जब एग्ज़ाम देने पहुँचे तो भाई पैंसठ परसेंट कैंडिडेट एग्ज़ाम देने पहुँचे, कंपटीशन रह गया था एक सीट पर दो सौ इकसठ का। और फिर यहाँ पर जो फिजिकल के लिए पास किए गए थे वो किए गए थे आठ हज़ार नौ सौ तिहत्तर, यानी कि आपकी पोस्ट का तीन गुना। बिल्कुल सेम प्रोसेस इस बार भी आपका रहेगा। इस बार जो आपके फॉर्म निकले थे वो एक लाख सैंतीस सौ पदों पर भर्ती थी। पिछली बार जो दो हज़ार अठारह में आई थी वो बासठ हज़ार पदों पर भर्ती थी। इस बार की आपकी बम्पर भर्ती है एक लाख सैंतीस सौ पद हैं। इस बार जो फॉर्म भरे गए हैं साउथ railway चेन्नई से नौ लाख पैंतालीस हज़ार के आसपास में फार्म भरे गए हैं। इस बार की पोस्ट आपकी नौ हज़ार पाँच सौ उनासी है, यानी कि पिछली बार से लगभग तीन गुना। और नौ लाख पैंतालीस हज़ार के ऊपर जो कंपटीशन है वो एक सीट के ऊपर चौरानवे कैंडिडेट है, ठीक है, पर पर सीट जो अभी चौरानवे कैंडिडेट है। लेकिन इस बार जो एग्ज़ाम देंगे वो केवल आपके साठ परसेंट के आसपास में एग्ज़ाम देंगे। फिर आपका जो कंपटीशन रह जाएगा वो आपका बावन का रह जाएगा भाई, एक सीट पर बावन कैंडिडेट, यानी कि एग्ज़ाम देने वाले पाँच या साढ़े पाँच लाख ही होंगे। और पास कितने होंगे भाई फिजिकल के लिए, तो ये होंगे अट्ठाईस हज़ार सात सौ सैंतीस, तो ये पास किए जाएंगे। अब बात करते हैं यहाँ पर कट ऑफ के बारे में। तो यहाँ से देखिए जो दो हज़ार अठारह के अंदर कट ऑफ गई थी ये नॉर्मलाइजेशन लगने के बाद में गई थी। एन रिजर्व कैटेगरी की इकहत्तर पे, ओबीसी की अड़सठ पे, एससी की इकसठ पे और एसटी की पचपन पे। इस बार की कट ऑफ आपकी क्या रह सकती है, कितने क्वेश्चन आपको ठीक करने होंगे ताकि आप जो अभी सेफ जोन में रहें, सिलेक्शन जोन में रहें, आपका सिलेक्शन आराम से हो जाएगा।
तो यहाँ पर हम क्वेश्चन की बात करेंगे, जितने भी क्वेश्चन की यहाँ पर बात करेंगे, अगर आप इतने क्वेश्चन ठीक कर देते हैं एग्जाम में तो आप अपने आप को सेफ मान सकते हैं। देखिए दोस्तों, जो पहले रिजल्ट आया था 2018 के अंदर नॉर्मलाइजेशन लगा था, इसमें भाई आपके नंबर बढ़े थे, किसी के 10 बढ़ गए थे, किसी के 15, किसी के 20 नंबर भी बढ़े थे, इस प्रकार से बढ़े थे। लेकिन इस बार यहाँ पर पॉलिसी चेंज हो चुकी है railway की। इस बार आपका परसेंटाइल बेस पर रिजल्ट आएगा और परसेंटाइल में आपको इतने नंबर नहीं बढ़ेंगे, कम नंबर बढ़ेंगे, ठीक है, 4-5 नंबर तक बढ़ेंगे। तो 4-5 नंबर बढ़ेंगे, तो इसके लिए आपको कितने क्वेश्चन ठीक करने पड़ेंगे ताकि आप सेफ जोन में रहें। तो चलिए बात कर लेते हैं यहाँ पर। तो ये तो आप देख ही सकते हैं कि पिछली बार से कट ऑफ कम रहेगी, क्योंकि इस बार पोस्ट भी ज़्यादा है, ठीक है, फार्म भी कम भरे गए हैं और कंपटीशन भी आपका पिछली बार के मुकाबले में कम है। तो यहाँ से क्वेश्चन की बात कर लेते हैं यूआर कैटेगरी से। तो यूआर कैटेगरी से आपको भाई कितना स्कोर करना पड़ेगा, तो जो भी साथी यहाँ पर यूआर कैटेगरी से हैं, आप चौंसठ से पैंसठ क्वेश्चन भाई ठीक कर देना। ये हम 100 में से बात कर रहे हैं, 100 में से आपको इतने क्वेश्चन ठीक करने हैं। आप बिल्कुल यहाँ पर निश्चिंत रहना, फाइनल तक आपका सिलेक्शन होगा, सब कुछ भाई आपको ज्वाइनिंग वगैरह भी हो जाएगी। चौंसठ से पैंसठ क्वेश्चन आपको ठीक करने हैं। इसके बाद में ओबीसी की बात कर लेते हैं। ओबीसी के अंदर आपको बासठ से तिरसठ क्वेश्चन, बासठ से तिरसठ क्वेश्चन आपको ठीक कर देने हैं। ईडब्ल्यूएस की बात कर लेते हैं। ईडब्ल्यूएस में आपको कितने क्वेश्चन ठीक करने होंगे दोस्तों? ईडब्ल्यूएस कैटेगरी वाले साठ से इकसठ क्वेश्चन आप ठीक करें, साठ से इकसठ क्वेश्चन सौ में से आपको ठीक करने हैं। और यहाँ पर जो एससी कैंडिडेट है, तो एससी कैंडिडेट को अट्ठावन से उनसठ, अट्ठावन से उनसठ क्वेश्चन ठीक करने हैं। और अब बात कर लेते हैं जो एसटी कैंडिडेट है, तो एसटी कैंडिडेट को पचपन से छप्पन क्वेश्चन ठीक करने हैं। आप दोस्तों इतने क्वेश्चन ठीक कर देना सौ में से, और एक्यूरेसी अपना भाई बहुत बढ़िया रखना, सौ परसेंट अपना एक्यूरेसी रखना। कोई माई का लाल नहीं है जो आपको रोक देगा फाइनल से, इतने में आपका काम चल जाएगा भाई। और अगर आपको इससे ज़्यादा आता है तो आप इससे ज़्यादा भी करें, लेकिन कम से कम आप इतना स्कोर ज़रूर कर दें। आप निश्चिंत रहें, फाइनल तक आपका सिलेक्शन आराम से हो जाएगा। तो ये थी भाई आप सभी के लिए एक टारगेट आपका, जिनका भी यहाँ पर फेज़ थ्री के अंदर एग्ज़ाम होगा चेन्नई साउथ railway जोन का, तो वो भाई अपना टारगेट निश्चिंत कर ले कि आपको इतना तो ठीक करना ही है, आपका सिलेक्शन आराम से होगा। जिन साथियों को वीडियो अच्छी लगी है वो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, और आपने फॉर्म कहाँ से फिलअप किया है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। इस वीडियो में इतना ही। Thank you. जय हिंद, जय भारत।